सर्दियों का मौसम हो और मेथी की कोई सब्ज़ी ना बने, ऐसा हो ही नहीं सकता। So hey guys, welcome back to my channel happy hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो Happy Hours में आज हम बनाने वाले हैं कश्मीरी स्टाइल paneer methi chaman, जो कि बिल्कुल restaurant style में आज हम इसको बनाने वाले हैं। टेस्ट इसका इतना ज़्यादा यमी होता है कि आपका मन करेगा सारी मैं ही खा लूँ। तो बहुत ही इंस्टेंट बन जाने वाली रेसिपी है। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आए।
रेसिपी
पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि और भी बढ़िया बढ़िया वीडियोस को आप इंजॉय कर सके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो paneer methi chaman बनाने के लिए मैंने एक बंच मेथी जो होता है ना, उसके इस तरह से पत्ते निकाल लिए हैं और बहुत अच्छे से इनको वॉश कर लिया है। अब हमको बिल्कुल बारीक बारीक इस मेथी को कट कर लेना है। तो इसको कट करके पहले हम साइड रख लेंगे। अब अगले प्रोसेस में मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है जिसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक गिलास पानी। गैस की फ्लेम को हमको ऑन करना है और अब हम इसमें लगभग 15 से 20 काजू के पीसेस इसमें ऐड कर देंगे, क्योंकि हमको एक बहुत ही टेस्टी पेस्ट बना के तैयार करना है। साथ ही साथ दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने इस तरह से कट कर लिया है और इसी पानी में ऐड कर दिया है। इन दोनों चीज़ों को हमको ऐड करने के बाद इसमें थोड़ा सा आप जितना इसको स्पाइसी बनाना चाहते हैं उसी अकॉर्डिंग हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। अब हमको इन सारी चीज़ों को ढककर या बिना ढके आपको जैसा सुटेबल हो आप उस तरह से इसको पका लीजिए। हमको इसको तब तक पकाना है जब तक अनियन अच्छी ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाती। तो यहाँ देखिए जो अनियंस है बहुत अच्छे से एकदम ट्रांसपेरेंट इनका कलर हो गया है और ये बिल्कुल पक के तैयार है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके हमको इसको ठंडा कर लेना है और इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना के तैयार करना है। तो इसका स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। क्योंकि हम paneer methi chaman बना रहे हैं तो मैंने यहाँ पे 300 ग्राम पनीर ले लिया है, जिसको अच्छे से वॉश करके मैंने इस तरह से बड़े पीसेस में इनको कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा स्मॉल पीसेस नहीं कट करेंगे। अब हमको क्या करना है, मैंने एक पैन ले लिया है जिसमें हमने ऐड किया है ऑयल। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ किया है, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। तेल हल्का गर्म हो जाने पर मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है, जिससे पनीर जो होगा लेयर पे चिपकेगा नहीं। तो यहाँ पे अब थोड़ा सा हमने ऐड कर दिया है हींग। हींग ऐड कर देने से इसका बहुत ही अच्छा फ्रेगनेंस जो होगा पनीर में आ जाएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। क्योंकि हम इसको कश्मीरी स्टाइल में बना रहे हैं इसीलिए हींग का तड़का इसमें बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। पनीर को अब हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से सौटे करते हुए पनीर को हमने फ्राई कर लेना है अच्छा गोल्डन कलर आने तक। तो पनीर जो है हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है और इससे ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करेंगे। यहाँ पे मैं आपको एक टिप एंड ट्रिक देना चाहती हूँ जिससे आप पनीर की सॉफ्टनेस को बहुत अच्छे से बरकरार रख सकते हैं। मैंने यहाँ एक बोल में हल्का गुनगुना पानी लिया है जिसमें हम क्या करेंगे, ये जो पनीर है ना इनको ऐड कर देंगे। तो डायरेक्ट पैन में से निकाला और इस पानी में हमने ऐड कर दिया। पानी जो है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और बिल्कुल चिल्ड ठंडा भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे सारे पनीर को जब हम इसमें ऐड कर देंगे तो जब तक हमारी ग्रेवी तैयार होगी तब तक के लिए हमने इन पनीर को इस पानी में सोक करके रखना है। इससे ये पनीर बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने रहते हैं। ज़रूर से इस ट्रिक को अपना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। सिर्फ इसी रेसिपी के लिए नहीं, अगर आप कोई और पनीर की सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसमें भी आप इस तरह से पनीर को सोक करके रख सकते हैं। तो पनीर का बचा हुआ ऑयल देखिए काफ़ी ज़्यादा है। सेम ऑयल में हमको क्या करना है, थोड़े से खड़े मसाले ऐड करने हैं। बहुत ज़्यादा ऑयल भी हम यहाँ पे यूज़ नहीं करने वाले, इसी ऑयल को दोबारा से यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे खड़े मसालों को लगभग एक से दो मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से हमको भून लेना है ताकि इनका जो टेस्ट और फ्रेगनेंस है वो सारे ऑयल में आ जाए। खड़े मसाले जो है अच्छे से भुन गए हैं। इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे लगभग दो चम्मच अदरक लहसुन, जिसको मैंने ना अच्छे से कूट लिया है। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से दरदरा कूटा हुआ जो होता है उसका टेस्ट ज़्यादा यमी आता है। अगर आप कूट नहीं पा रहे हैं तो आप इसको ग्रेट करके यानी कि कद्दूकस करके भी ऐड कर सकते हैं। एक मिनट के लिए इन दोनों चीज़ों को हमने भून लेना है। अदरक और लहसुन जो है बहुत अच्छे से भुन गया है। इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे हमारी बारीक कट की हुई हरी मेथी। हरी मेथी सारी की सारी हमने इसमें ऐड कर देनी है। मेथी को पकाने के लिए इस स्टेज पे आप गैस की फ्लेम को हाई भी कर सकते हैं, क्योंकि हमको इसका जितना भी एक्सेस पानी है वो सारा सुखाना है। मेथी को आप जितना ज़्यादा अच्छे से भूनेंगे उतने ही अच्छे से इसका जो कड़वाहटपन होता है वो ख़त्म हो जाएगा। मेथी को मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसकी क्वांटिटी भी हल्की कम हो गई है। अब यहाँ पे मैंने इसमें ऐड किया है बिल्कुल एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच ही मैंने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है और लगभग आधी चम्मच हाँ यहाँ हम यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसको हम थोड़ा सा कलर के लिए यूज़ कर रहे हैं। ये सारे मसाले ऐड करने के बाद इसको वापस से अच्छे से मिक्स कर लेना है।
मसाले अच्छे से मिक्स हो गए। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक सीक्रेट मसाला जो कि है जिंजर पाउडर। एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे जिंजर पाउडर ऐड किया, यानी कि सौंठ का पाउडर। इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा यमी इन्हेंस हो जाएगा। अब हमने क्या किया है, अच्छे से मेथी को पका लिया है और यहाँ पे इसका जितना भी एक्सेस पानी है वो ख़त्म हो गया। तो मेथी पक जाने पर अब हम इसमें वो पेस्ट ऐड करेंगे जो हमने प्याज और काजू का बना के रखा है।
गया है।
इस तरह का फाइन पेस्ट इसका बन गया है। अब इसको इसमें ऐड कर देने के बाद इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स कर लेने के बाद लगभग तीन मिनट के लिए अच्छे से लगातार चलाते हुए हमने इसको पका लेना है। मेथी जो है पेस्ट के साथ अच्छी पक गई है। इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को मैंने लो कर दिया है और यहाँ पे मैंने लिया है दही, जिसको बहुत अच्छे से फेंट लिया है। एकदम क्रीमी टेक्सचर है दही का। लगभग चार चम्मच हमको यहाँ पे दही ऐड करना है बड़े चम्मच के हिसाब से। तो दही से इसका टेस्ट जो है और भी ज़्यादा बढ़िया आ जाएगा। दही ऐड कर देने के बाद फटाफट से दही के साथ सारी ग्रेवी को मिक्स करना है ताकि दही फटे नहीं। तो अब जो हमारी ग्रेवी है बिल्कुल परफेक्टली कुक हो गई है। अब इस स्टेज पे हम पनीर ऐड करेंगे जिनको हमने अभी तक पानी में सोक करके रखा था। तो पानी में से निकालते हुए पनीर को हम इसमें ऐड कर देंगे। सॉफ्टनेस देखिए पनीर की कितनी ज़्यादा है। इसी तरह से आप कोई भी पनीर की सब्ज़ी बनाएं, पनीर की सॉफ्टनेस बनाने के लिए आप इस तरह से पानी का यूज़ कर सकते हैं। तो पनीर ऐड कर देने के बाद वापस से सारे पनीर को इसमें मिक्स कर लेंगे और लगभग दो ही मिनट हमने इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे।
अगर आप इसको ओवर कुक कर देंगे तो वापस से पनीर जो होता है वो हार्ड होना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर पनीर को सॉफ्ट रखना है तो इसको बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसको हमने इसको पका लिया है लगभग दो मिनट के लिए और और इस स्टेज पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच घर की मलाई। आप चाहें तो क्रीम का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम घर पे रखे इंग्रेडिएंट्स के साथ इसको बना रहे हैं तो मैंने यहाँ पे मलाई को यूज़ किया है। मलाई ऐड कर देने के बाद वापस से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और कुछ सेकंड के लिए मलाई के साथ हमने इसको पका लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे वरना मलाई जो होगी अपना ऑयल रिलीज़ करना स्टार्ट कर देगी। हमारा जो मेथी चमन है बिल्कुल परफेक्टली कुक हो गया है। आप इसको गरम गरम सर्व कीजिए लच्छा पराठा के साथ, रोटी के साथ, पराठा के साथ। बहुत ही ज़्यादा यम्मी ये सब्ज़ी बनके तैयार होती है। तो I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं तो जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और इन्जॉय करिए बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ को। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happy Hours में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.